So let's start our first question. Underline the words if the letter in pink is a suffix. उन वर्ड्स को अंडरलाइन करना है जिनके पीछे सफिक्स है। अब आप देखो सफिक्स कैसे पता लगेगा? जब हम वो पिंक वाले लेटर को छुपा लेते हैं और उसके बाद जो बाकी बचे हुए लेटर्स होते हैं उनको देखते हैं कि उनसे कोई कंप्लीट सेंस का वर्ड बन रहा है, कोई ऐसा वर्ड बन रहा है जिसकी कोई कंप्लीट सेंस हो। जैसे ये है सिली, इसमें एल वाई अगर हम छुपा दें तो क्या बना? सिल। सिल कोई वर्ड होता है? नहीं ना, इट्स मीन ये सफिक्स नहीं है। सेकंड है हमारा राइजिंग। राइजिंग में देखो I N G अगर हम यहाँ से छुपा लेते हैं तो क्या बन गया? रिज। रिज कोई वर्ड होता है? नो, तो इसका मतलब ये भी सफिक्स नहीं है। अब ये है सिंग, अगर I N G हटा दे, एस, एस तो सिंपल है, इसका तो कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा बैडली, अब एल वाई हटा दे तो बैड, बैड को तो होता है कि वर्ड होता है ना, तो इसमीन ये सफिक्स है, तो हम इसके नीचे अंडरलाइन करेंगे। नेक्स्ट है वॉक्ड। वॉक्ड में अगर ईडी हम हाइड कर लें तो वॉक बन जाएगा, वो भी हमारा सफिक्स है, सेंटेंस वर्ड है। अगला है फाइंडिंग, I N G छुपा लें तो वर्ड होता है, बचता है हमारा फाइंड, वो भी हमारा सफिक्स है। नेक्स्ट है हमारा ब्रिंग, I N G छुपा लें तो बी आर, ये तो हमारा कोई वर्ड नहीं ना बन रहा, तो ये सफिक्स नहीं है। नेक्स्ट है होली, एल वाई छुपा लें हो, ये कोई वर्ड नहीं है, सफिक्स नहीं है। अगला है होपफुल। होपफुल अगर फुल में फुल को हम छुपा लें, बट यहाँ ये हमें पिंक लेटर्स में नहीं दिया है तो इसको हम लीव कर देंगे। नेक्स्ट है सिटिंग। सिटिंग में अगर I N G हम छुपा लेते हैं तो एस I T T, ये तो हमारा कोई वर्ड नहीं ना बनता, जबकि हमारा वर्ड बनता है एस I T, तो हम इस टी को क्या करेंगे, ठीक है ना, तो ये भी हमारा सफिक्स नहीं है। नेक्स्ट है हमारा रेड, ई डी हटा लेते हैं तो आर भी हमारा सफिक्स नहीं है, ये कंप्लीट वर्ड सफिक्स नहीं बना। स्लोली में एल वाई हमने छुपा लिया, हाइड कर लिया, तो स्लो, ये स्लो का तो मीनिंग है, तो इसका मतलब ये हमारा सफिक्स है। ओके।